जहाँ एक तरफ पचासी देशों में भारत की ताबड़तोड़ एंट्री और वो भी धमाकेदार हथियारों के साथ। सुनकर आपको एक बार को यकीन नहीं होगा, लेकिन ये सच है। तो वहीं दूसरी तरफ नए नए Indonesia के राष्ट्रपति और भारत से बैन लगे हुए चीज मांग रहे हैं नौ लाख टन, क्या भारत देगा? जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। कहते हैं जहां चाह वहां राह, कुछ वैसा ही होता हुआ दिख रहा है भारत के साथ। डिफेंस सेक्टर में आत्मनिर्भर बनने के रास्ते पर भारत लगातार आगे बढ़ रहा है और इस लक्ष्य को हासिल करने के लिए नई दिल्ली लगातार हथियारों के निर्यात को बढ़ावा देने की कोशिश कर रहा है। भारत ने पिछले कुछ सालों में कई हथियारों की खरीदारी बंद कर दी है, जबकि कई हथियारों के आयात में कटौती कर दी है। साल 2024-25 के सालाना डिफेंस बजट में हथियारों को बेचने के लक्ष्य को सरकार ने बढ़ा दिया है और अब सरकार का नया टारगेट है पैंतीस हजार करोड़ रुपए के हथियार बेचना। डिफेंस मिनिस्ट्री के मुताबिक साल 2022-2023 में देश के रक्षा निर्यात ने रिकॉर्ड तोड़ दिया और करीब सोलह हजार करोड़ रुपए के हथियार बेच दिए हैं। भारतीय रक्षा मंत्रालय ने पिछले साल कहा था कि भारतीय डिजाइन और हथियार निर्यात में तेईस गुना की वृद्धि हुई है और अब भारतीय हथियार और डिजाइन दुनिया के पचासी देशों में पहुंच रहे हैं। आपको बता दें, सुनकर आश्चर्य होगा आपको, कौन-कौन से देश इसमें शामिल हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत ने पिछले कुछ सालों में मिसाइलें, तोप में इस्तेमाल होने वाले गोले, रॉकेट, बख्तरबंद वाहन, अपतटीय गश्ती जहाज, सुरक्षा गियर, रडार, सर्विलांस सिस्टम, गोला बारूद के निर्यात को बड़े स्तर पर बढ़ाया है। रक्षा मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक भारत ने ऑस्ट्रेलिया, जापान, इजराइल और ब्राजील सहित चौंतीस देशों को बुलेट प्रूफ जैकेट बेचे हैं, जबकि यूएई, मिस्र, Indonesia, थाईलैंड सहित करीब दस देशों ने भारत से गोला बारूद खरीदा है। पाँच दशमलव पाँच छह एम एम से लेकर एक सौ पचपन एम एम के बीच में खरीदा है। वहीं भारत के डिफेंस इलेक्ट्रॉनिक्स का अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम, फ्रांस ने अधिग्रहण किया है, जबकि भारत ने मॉरिशस, सेशल्स, मालदीव को फास्ट इंटरसेप्टर नौकाएं बेची है। पिछले साल दिसंबर में भारत की सरकारी कंपनी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने कहा था कि वो अपने स्वदेशी तेजस मल्टी रोल लड़ाकू जेट बेचने के लिए कम से कम तीन देशों के साथ बातचीत कर रही है। डेक्कन हेराल्ड की एक खबर के मुताबिक एच के मुख्य प्रबंध निदेशक सीवी अनंत कृष्णन ने उस समय कहा था कि नाइजीरिया के साथ बातचीत शुरुआती चरण में है, लेकिन अर्जेंटीना को 15 और मिस्र को 20 हल्के लड़ाकू विमान बेचने की कोशिशें एडवांस स्तर पर है। फिलीपींस, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, इण्डोनेसिआ ने भी single engine multi role fighter jet Tejas LCA में अपनी दिलचस्पी दिखाई है। वहीं आर्मेनिया सतह से हवा में मार करने वाले आकाश मिसाइल को खरीदने वाला प्रमुख देश है। वहीं स्पुतनिक न्यूज के मुताबिक अजरबैजान के साथ जारी संघर्ष के बीच भारत लगातार आर्मेनिया को आकाश मिसाइल के साथ साथ दूसरे हथियारों की सप्लाई भी कर रहा है। जबकि इकोनॉमिक्स टाइम्स ने पिछले दिसंबर में रिपोर्ट दी थी कि नई दिल्ली आर्मेनिया को स्वदेशी आकाश एंटी एयर सिस्टम भी निर्यात करेगा। भारत डायनेमिक्स लिमिटेड द्वारा निर्मित इस सिस्टम की डिलीवरी 6000 करोड़ रुपए के सौदे का हिस्सा है। सितंबर 2022 में भारत ने आर्मेनिया को Pinaka multi barrel rocket launcher, anti tank missile, rocket और गोला बारूद सहित कई हथियार निर्यात करने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। पिछले साल अगस्त से भारत ने आर्मेनिया को advance towed artillery gun system की सप्लाई भी शुरू कर दी है। इसके अलावा भारत ने वियतनाम और फिलीपींस को भी आकाश मिसाइल वायु रक्षा प्रणाली बेचने की कोशिश की है, जबकि इजिप्ट ने भी आकाश मिसाइल एयर डिफेंस सिस्टम में अपनी दिलचस्पी दिखाई है। यूरेशियन टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक नई दिल्ली ने वियतनाम को ब्रह्मोस क्रूज मिसाइलें, वरुणास्त्र, पनडुब्बी रोधी टॉर्पीडो और तटीय रडार की पेशकश की है। जनवरी में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन के प्रमुख समीर वी कामत ने कहा है कि भारत मार्च तक फिलीपींस को ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल की डिलीवरी शुरू कर देगा। रक्षा मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक भारत के रक्षा निर्यात में हाल के सालों में तेजी देखी गई है। साल 2013-14 और 2022-23 के बीच 23 गुना उछाल दर्ज किया गया है। 2013-14 में भारत ने सिर्फ छह सौ छियासी करोड़ रुपए के हथियार बेचे थे। 2022-23 में भारत ने 15,918 करोड़ रुपए के हथियारों को बेचा है। इस दौरान भारत ने हथियारों की खरीदारी भी कर दिया है, जो 2018-19 में 46 प्रतिशत से घटकर दिसंबर 2022 में छत्तीस दशमलव सात प्रतिशत हो गया है। पिछले छह सालों में भारत का रक्षा निर्यात 10 गुना बढ़ गया है। हालाँकि भारत अभी भी अगले साल तक पैंतीस हजार करोड़ रुपए के वार्षिक निर्यात लक्ष्य को प्राप्त करने के अपने लक्ष्य से काफी दूर है। इसके अलावा भारत अभी भी दुनिया के सबसे ज्यादा हथियार खरीदने वाला देश बना हुआ है और सिपरी की रिपोर्ट के मुताबिक भारत अभी भी रूस से सबसे ज्यादा 45 प्रतिशत हथियार खरीद रहा है। 2018 और 2022 के बीच फ्रांस अमेरिका की जगह भारत के दूसरे सबसे बड़े हथियार आयातक के रूप में उभरा है। भारत ने डिफेंस सेक्टर में आत्मनिर्भर बनने के लिए कई कदम उठाए हैं।
जिनमें हथियारों के आयात पर चरणबद्ध प्रतिबंध भी शामिल है। इसका लक्ष्य 2025 तक डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग में एक दशमलव सात पाँच लाख करोड़ का कारोबार हासिल करना है। हालांकि भारत अपने लक्ष्य से काफी दूर है, लेकिन अपने लक्ष्य की तरफ तेजी से बढ़ रहा है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ Indonesia ने भारत से एक बड़ी मांग रखी है। आपको बता दें, Indonesia को 9 लाख टन प्याज चाहिए और जबकि भारत ने प्याज के एक्सपोर्ट पर बैन लगाकर रखा हुआ है। 3 जनवरी को ही ये रिक्वेस्ट आई है और भारत ने इस पे करीब 40 प्रतिशत के एक्सपोर्ट टैक्स लगाकर रखे हैं। अक्टूबर महीने तक भारत ने 800 डॉलर पर टन का हिसाब किताब लगाया था, पर इसके बाद देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर Indonesia के जो इंपोर्टर हैं वो बार-बार भारत सरकार से मांग कर रहे हैं कि आप हमें कम से कम 9 लाख टन प्याज भेज दीजिए। आपको बता दें, इस रीजन में अगर बात करें तो भारत चौथा सबसे बड़ा प्याज निर्माता भी है और एक्सपोर्टर भी है। नीदरलैंड और मेक्सिको के बाद भारत दुनिया में सबसे बड़ा ऑनियन एक्सपोर्टर है। अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक भारत ने करीब एक दशमलव चार मिलियन टन प्याज बेचा था, जिसमें छत्तीस हजार एक सौ छियालीस टन तो सीधे Indonesia को भेजा था। अब माना जा रहा है कि यहाँ पिछली बार एक लाख सोलह हजार छह सौ पंचानवे टन की मांग रखी गई थी साल भर के लिए, और अब एक बार फिर से 9 लाख टन प्याज मांग रहा है Indonesia. वैसे आपको बता दें, Indonesia में भी प्याज उगता है, लेकिन ये प्याज छोटे होते हैं और ज़्यादा नहीं होते हैं, जिसकी वजह से Indonesia को प्याज खरीदना पड़ता है। खैर, अभी जिस तरीके से नए राष्ट्रपति आए हैं, वैसे में भारत चाहेगा कि संबंध Indonesia से बढ़ें। वैसे आपको क्या लगता है, इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।